नमस्कार, आइए आपका स्वागत है हमारे YouTube channel Aakash lecture में। और आज आज हम <clears throat> क्लास ट्वेल्थ का नीट चैप्टर एट मानव स्वास्थ्य एवं रोग का वॉल्यूम फाइव लेकर आ रहे हैं। अगर आपको पीडीएफ नोट्स चाहिए तो हमारे टेलीग्राम ग्रुप या फिर टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कीजिए, वहाँ पर पीडीएफ नोट्स उपलब्ध हैं और डिस्क्रिप्शन में इन सभी की लिंक दी गई हैं, या फिर आप हमारे चैनल को खोलकर अबाउट में जाइए, वहाँ पर इन सभी की लिंक दी गई है, आप वहाँ से इन सबको ज्वाइन कर सकते हैं। तो आइए अब हम आगे चलते हैं अपने आज के इस लेक्चर में और आगे बढ़ते हैं। अब हम चलिए ठीक है, करते हैं शुरुआत। तो चलिए आज हमको शुरुआत करनी है यहाँ से। सबसे पहले इसमें जो हमें देखना है वो है कृमिजन्य रोग। अपन जो पिछला लेक्चर था हमारा, हम उसमें यहाँ तक पहुँच चुके थे। तो अब हमको देखना है कृमिजन्य रोग कौन-कौन से होते हैं, कृमिजन्य रोगों को देखना है। तो कृमिजन्य रोगों में पहला जो रोग आ जाता है जिसे हम एस्केरियासिस बोलते हैं। एस्केरियासिस अंतः परजीवी गोलकृमि, अंतः परजीवी हो गया, गोलकृमि, ग्रसन या इन, इन्फेक्शंस के कारण ये होता है। रोगजनक क्या होता है इसका? एस्केरिस लिम्ब्रिकाइट्स इसका क्या होता है? रोगजनक होता है, वो दिया गया है, आप उसको देख सकते हैं। और क्या हैगा इसमें? एस्केरिस एक लंबा बेलनाकार, दोनों सिरों पर पतला, बहुत हल्के पीले सफ़ेद रंग का एक का वयस्क की लंबाई का 15 से 35 सेंटीमीटर तक का होता है तथा यह पोषक मनुष्यों की छोटी छो, जो छोटी आंत होती है वहाँ पर परजीवी के रूप में ये जीवित रहता है। ये बहुत, इससे परजीवी के कारण पेट दर्द, मरोड़ और कब्ज, ये सारे रोग इस परजीवी के कारण हो जाते हैं। और ये एस्केरियासिस कहलाता है। ये अंडे देता है मनुष्य के हाथों के नाखूनों में, ठीक है। अब ऐसा रोग संचरण के कैसे होता है, इसका रोग का संचरण कैसे होता है वो देखना है हमको, रोग संचरण कैसे होता है। तो इसका जो रोग संचरण हैगा वो संक्रमण मलमुखीय मार्ग से इसके से अंडे, एस्केरिस के जो अंडे होते हैं ना, रोगियों के मल में उपस्थित होते हैं। मिट्टी जो एस्केरिस के अंडों को संदूषित होती है, अन्य खाद्य भी में जो संग्रह सामग्रियों में मनुष्य के शरीर में पहुंच जाते हैं ये अंडे, और वहाँ तक गाजर मूली इन सभी में ये अंडे आ जाते हैं मिट्टी से, और वहाँ से इनके मनुष्य के शरीर में ये सब पहुँच जाते हैं, ठीक है।
अब इसमें देखना है हमें लक्षण क्या है इस रोग के। तो इस रोग के जो लक्षण हैं वो कम संख्या में जो क्या लक्षण है इस रोग के, यह रोग जो है वो कम संख्या में परजीवी की उपस्थिति कभी-कभी कोई लक्षण उत्पन्न नहीं करती है, लेकिन ये जब अधिक संख्या हो जाती है तो ये आंत मार्ग को अवरुद्ध कर देते हैं, दर्द होता है और आंतरिक ये सभी इसके होते हैं। इसके कारण बड़ा ही खतरनाक ये रोग होता है। अब हमको देखना है यहाँ से, चलिए अब हमें देखना है ये फाइलेरिसिस या फिर एलिफेंटेसिस। एलिफेंटेसिस इसे बोलते हैं हाथी पांव रोग। हाथी पांव रोग भी प्रमुख उष्णकटिबंधीय क्षेत्रों का प्रमुख कृमिजन्य रोग होता है। ये उष्णकटिबंधीय क्षेत्रों में अधिक से अधिक पाया जाता है और एक कृमिजन्य क्षेत्र होता है। संचरण जिसका रोगजनक जो होता है बूसेरिया फ्रैंकोफटी होता है, फ्रैंकोफटी जिसका होता है बूसेरिया फ्रैंकोफटी, इसी के कारण ये या फिर बू-, बूसेरिया मलाई, इसके कारण भी ये रोग होता है। और संचरण की विधि जो इसकी है, फाइलेरियासिस वाहकजन्य रोग होता है तथा यह क्यूलेक्स मच्छर जो होता है उसके काटने से ये रोग फैलता है। जो क्यूलेक्स मच्छर होता है, क्यूलेक्स मच्छर के काटने से ये रोग उत्पन्न होता है। ठीक है, किस मच्छर काटने से? क्यूलेक्स मच्छर जो होता है उस मच्छर के काटने से ये रोग उत्पन्न होता है। मनुष्य का रक्त चूसते समय मच्छरों के शरीर में उपस्थित बुशेरिया कृमि के जो माइक्रोफाइलेरी मनुष्यों के शरीर में प्रवेश पा जाते हैं और मच्छरों की अन्य प्रजातियों भी रोग संचरित हो जाती हैं। ठीक है, ये सब इसके लक्षण होते हैं। अब आते हैं लक्षणों पर क्या आते हैं हम, इसके सिम्टम्स जो होते हैं, सिम्टम्स पर देखते हैं हम वो क्या होते हैं। देखो फाइलेरियासिस जो होता है, फाइलेरियासिस इन सूक्ष्म कृमियों के कारण होने वाला एक विभिन्न अंग का एक दीर्घकालीन शोथ होता है। कैसा होता है? दीर्घकालीन शोथ यानी सूजन होती है। सूक्ष्म कृमि रक्त में लसिका वाहिनियों के आकार उनका मार्ग अवरुद्ध कर देते हैं, फलस्वरूप प्रभावित अंग जैसे पैर, हाथ, वृषण, ये सभी को जो क्या हो जाते हैं, ये फूल जाते हैं, इनमें सूजन आ जाती है। इसके बाद में त्वचा उपत्वचीय ऊतक विशेष रूप से भी इसी तरह से वो फूलते रहते हैं या फूल जाते हैं। इसके क्या होते हैं, ये बिल्कुल लक्षण होते हैं। अब अगला जो रोग आएगा वो आएगा रिनवर्ग या फिर इसे बोलेंगे हम दाद। क्या बोलेंगे इसे हम? दाद बोलते हैं इसे हम, दाद। ये कैसे होता है वो देखिए आप।
ये एक कवकजन्य रोग होता है, दाद या रिनबर्ग बोलते हैं, ठीक है। रिनबर्ग विशेष प्रकार का कवकजन्य रोग होता है, फंगल इन्फेक्शनों के लिए एक प्रचलित नाम है दाद रिनबर्ग। अब इसमें हमको देखना है कि रोगजनक क्या होती हैं, पैथोजेंस इसके क्या होती हैं, माइक्रोस्पोरम प्रजाति या फिर ट्राइकोफाइटॉन प्रजाति, ये सभी जो प्रजाति होती हैं किसकी, कवकों की, ये सब प्रजातियां इस रोग के उत्पन्न करने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाती हैं। इन प्रजातियों के द्वारा ही ये रोग उत्पन्न होता है। ये प्रजातियां इस रोग का मुख्य कारण होती हैं, ठीक है। अब हमको देखना है आगे इसमें क्या हैगा। अब इसमें आ जाता है रोगजनक हो गया। अब आज संचरण की विधि कैसे संचरण होता है इसका, डर्मेटोफाइट्स इसे कहा जाता है। इस रोग के कारण जो भी जो परिस्थिति बनती है उसे डर्मेटोफाइट्स कहा जाता है, ठीक है। अब हमको देखना है लक्षण क्या है भाई इसके, ऊष्मा तथा नमी यानी हीट, हीट होगा या फिर सॉरी चलिए क्या होता है, ऊष्मा तथा नमी जो है उसी के कारण ये रोग होता है। फंगल की वृद्धि में सहायक होती हैं, जो ऊष्मा और नमी फंगल की वृद्धि में सहायक होती हैं। कैसे सहायक होती हैं ये फंगल की वृद्धि में? अब ऊष्मा है या नमी है तो उस गीलेपन में ये रोग अधिक गुणन, इसके जो फंगल होते हैं, जो फफूंदी होती हैं, जो कवक होती हैं, वहाँ पर ज़्यादा ये गुणन करती हैं, तो वहाँ ये रोग हो जाता है, ठीक है। अब आगे देखेंगे इसमें तो ये फंगल इन्फेक्शन होता है, संक्रमण के कारण शरीर में उस स्थान पर अधिक होने की संभावना रहती है जहां पर नम स्थान रहते हैं। मतलब ये रोग जो होता है उन जगहों पर, उन जगहों पर ज़्यादा होता है जहां पर नमी रहती है, जहां पर नमी रहती है, ठीक है। जो नम बने रहते हैं, बगल, जांघ, जांघ बगल या फिर कमर या पेट का बांधने का स्थान जो होता है, ठीक है, वहाँ पर अर्थात बेल्ट बांधने का जो स्थान होता है वहाँ पर अधिक मात्रा में भी ये पाए जाते हैं। ये रोग वहाँ भी ज़्यादातर होते हैं, ठीक है। पैर की अंगुलियों में, जो पैर की अंगुलियों के बीच के जो स्थान होता है वहाँ पर, हाथ की अंगुलियों की, नाखूनों में, इस प्रकार के स्थान हैं जहाँ पर अधिक नमी रहती है। हाँ, जहाँ पर अधिक नमी होती है वहाँ ये पाए जाते हैं ज़रूर से। देखो वैसे दाद चेहरे पर, सिर पर सहित शरीर के किसी भी स्थान पर हो सकता है, लेकिन जो त्वचा पर जो है वो चक्रीय या लाल सल्की या छाले नुमा धब्बे या धब्बे शुष्क भी हो सकते हैं, ठीक है। और तीव्र खुजली भी इसी का प्रमुख लक्षण है। त्वचा की बगलों के बीच में उपस्थित ऊष्मा या नमी जैसे अंगुलियों के बीच के भाग या फिर जांघ में इन संक्रमणों की वृद्धि में सहायक होती है, क्योंकि जहाँ पर अधिक नमी पाई जाती है शरीर में जहाँ अधिक नमी पाई जाती है, ये रोग वहीं पर ज़्यादा डेवलपमेंट करते हैं। ठीक है, ये आज का रोगों का ये चैप्टर क्लोज होता है। अब हम देखेंगे यहाँ से प्रतिजैविक जो एंटीबायोटिक्स होती हैं इनका क्या महत्व है हमारे जीवन में, किसका, एंटीबायोटिक्स का। तो आज हम एंटीबायोटिक्स के बारे में भी पढ़ेंगे, थोड़ा सा देखेंगे एंटीबायोटिक्स क्या होती हैं, ये क्या करते हैं। एंटीबायोटिक्स का आज हम थोड़ा सा लेक्चर लेने वाले हैं। कौन, चलिए तो शुरुआत करते हैं। एंटीबायोटिक्स क्या होते हैं, देखिए प्रति प्रतिजैविक बोलते हैं इसे हिंदी में। प्रतिजैविक या एंटीबायोटिक्स जो हैं वह औषधियाँ जो जीवाणुओं को या तो मार देती हैं, ये वह औषधियाँ होती हैं या तो जो जीवाणुओं को मार देती हैं या उनकी वृद्धि को रोक देती हैं। यानी कि वह औषधियाँ जो या तो जीवाणु को मार देती हैं या फिर उसकी वृद्धि को रोक देती हैं, एंटीबायोटिक्स कहलाती हैं। क्या कहलाती हैं? एंटीबायोटिक्स कहलाती हैं। मतलब जो तो या फिर तो जीवाणुओं के वृद्धि को रोक देंगी या फिर उस जीवाणु को वो मार देंगी, तो वे कहलाएंगी एंटीबायोटिक्स। क्या कहलाती हैं वो? एंटीबायोटिक्स कहलाती हैं। अतः यह औषधियाँ वह का वह समूह जिसका प्रयोग जीवाणु जन्य संक्रमणों के उपचार में किया जाता है। प्रतिजैविकों को मूल रूप से फंजाई या जीवाणु से प्राप्त किया जाता है। मतलब ये वह औषधियाँ होती हैं जिनका उपचार, इनका उपचार जो है किया जाता है किसके उपचार में? जीवाणु जन्य संक्रमण जो रोग होते हैं, जीवाणु जन्य संक्रमण जो रोग होते हैं उनके उपचार में ही इनका उपयोग किया जाता है। ठीक है, कहा जीवाणुजन्य सर, जीवाणुजन्य जीवाणुजन्यों में किया जाता है अधिकतर इनका प्रयोग। यहाँ जीवाणुजन्य रोगों में इनका अधिकतर प्रयोग किया जाता है। ठीक है, और ये किससे प्राप्त की जाती हैं भाई? ये प्राप्त की जाती हैं फंजाई और जीवाणुओं से ये प्राप्त की जाती हैं और जीवाणुजन्य रोगों में इनका उपयोग किया जाता है। इस बात को आप याद रखिए। और इसमें जो दिया गया है, ठीक है, अब एंटीबायोटिक या तो जीवाणुओं की कोशिका भित्ति से को संश्लेषण को रोक देती हैं अथवा किसी भी महत्वपूर्ण जैव रासायनिक पथ को अवरुद्ध कर देती हैं। मतलब कोई ऐसा पथ जहां जैव रासायनिक क्रियाएं चल रही हैं उसको अवरुद्ध कर देती हैं, अतः जीवाणुओं की वृद्धि रुक जाती है। जैसे पेनिसिलिन, ये हो गई पेनिसिलिन, पेनिसिलिन, स्पेलोस्पोरिन, ट्राईसाइक्लिन, ये सब जो होती हैं वो एंटीबायोटिक्स होती हैं, इनको आप याद रखें, ये सब एंटीबायोटिक्स होती हैं। ये एंटीबायोटिक्स हैं, आप इनको याद रख सकते हैं। ये सब क्या होती हैं? एंटीबायोटिक्स होती हैं। ये सब क्या होती हैं? एंटीबायोटिक्स होती हैं। अब कुछ एंटीबायोटिक्स केवल कुछ विशिष्ट प्रकार के जीवाणुओं के विरुद्ध ही प्रभावी होती हैं। अब इनमें से कुछ एंटीबायोटिक्स ऐसी होती हैं जो विशिष्ट प्रकार के जीवाणुओं के प्रति ही कारगर साबित होती हैं और किसी कारण से ये कारगर साबित नहीं होती हैं, ठीक है। तो इसमें से जो हैगा, लेकिन कुछ जो एंटीबायोटिक्स हैं जिन्हें हम ब्रांड स्पेक्ट्रम यानी कि बड़े बृहद बृहद एंड बृहद स्पेक्ट्रम जो एंटीबायोटिक्स होती हैं कहलाती हैं, अनेक प्रकार के जीवाणु जैसे ग्राम पॉजिटिव या ग्राम नेगेटिव जो होती हैं उन सभी जीवाणुओं को ये क्या कर सकती हैं? नष्ट कर सकती हैं। अब एंटीबायोटिक्स का चयन जीवाणुओं के प्रकार व संक्रमण के स्थान के आधार पर किया जा सकता है, ठीक है। तो एंटीबायोटिक्स केवल जीवाणुओं के विरुद्ध कार्य करती हैं, अतः इन्हें फंगल रोग, प्रोटोजोआ रोग या विषाणुजन्य रोगों के उपचार में प्रयुक्त नहीं किया जा सकता। इस लाइन को भी आप अंडरलाइन कर लीजिए। यानी कि एंटीबायोटिक्स केवल जीवाणुओं के विरुद्ध ही कार्य करती हैं, ये विषाणु के विरुद्ध कार्य नहीं करेंगी, ये फंगस के विरुद्ध भी कार्य नहीं करेंगी, यह है और किसी अन्य के विरुद्ध भी ये कार्य नहीं करेंगी। ये कार्य करेंगी सिर्फ किसके बीच कार्य करेंगी? ये कार्य करेंगी सिर्फ करेंगी जो करेंगी वो प्रोटोजोआ किसके द्वारा? जीवाणुओं के विरुद्ध ये कार्य करती हैं, वे होती हैं एंटीबायोटिक्स, ठीक है। अब एंटीबायोटिक्स की जो खोज थी वो अलेक्जेंडर फ्लेमिंग ने की थी। वो अनचाहे में उनसे पेनिसिलियम नामक एक कवक थी उस पर हो गई थी, 1928 में उन्होंने की थी पेनिसिलिन की खोज। इसको आप याद रखें, ये बहुत इंपॉर्टेंट होती हैं। चलिए अब देखना है हमें प्रतिरक्षा क्या होती है, क्या प्रतिरक्षा क्या होती है वो देखना है। प्रतिरक्षा यानी इम्यूनिटी, प्रतिरक्षा को हम क्या बोलते हैं? प्रतिरक्षा को हम बोलते हैं इम्यूनिटी, इसे बोलेंगे इम्यूनिटी। इम्यूनिटी जो होती है वह क्या होती है उसके बारे में हमें आज यहाँ से सीख के चलना है।
इम्यूनिटी वह चीज़ होती है जो रोगों से लड़ने, जो रोगों से लड़ने में हमारे शरीर की मदद करती है, रोगों से लड़ने योग्य हमारे शरीर को बनाती है, वह होती है इम्यूनिटी। क्या होती है? इम्यूनिटी होती है वह, जो रोगों से लड़ने के लिए शरीर को तैयार करती है, वह होती है इम्यूनिटी। क्या होती है? इम्यूनिटी होती है वह। तो रोगजनकों की बड़ी संख्या में हमारा प्रतिदिन सामना होता है, लेकिन कुछ बार ही यह संक्रमण में सक्षम हो पाती हैं। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि हमारे शरीर में इन से अधिकांश अधिकांश से अपना रक्षा करने की क्षमता होती है। प्रतिरक्षी तंत्र की उपस्थिति के कारण पोषकों को रोगजनक से जूझने की क्षमता जो होती है वो प्रतिरक्षा कहलाती है। परिभाषा देखिए अब किसकी इम्यूनिटी की, यानी रोगजनकों सहित किसी भी बाह्य पदार्थ, रोगजनकों सहित किसी भी बाह्य पदार्थ के शरीर में प्रवेश को पहचानने तथा त्वरित कार्यकुशलता के साथ शरीर की कोशिकाओं व कोशिकीय उत्पादों को प्रेरित कर उस बाह्य पदार्थ, उस बाह्य पदार्थ से मुक्त, मुक्ति दिलाने की क्षमता क्या कहलाती है? प्रतिरक्षी क्षमता कहलाती है। यानी रोगजनकों सहित किसी भी बाह्य पदार्थ, रोगजनक सहित जब कोई भी बाह्य पदार्थ हो सकता है कि शरीर में अगर वो प्रवेश कर रहा है तो उससे लड़ने की जो क्षमता होती है वही प्रतिरक्षा कहलाती है। प्रतिरक्षा दो प्रकार की होती हैं, सहज प्रतिरक्षा और उपार्जित प्रतिरक्षा। सहज प्रतिरक्षा और उपार्जित प्रतिरक्षा। अब हम पढ़ेंगे सबसे पहले सहज प्रतिरक्षा क्या होती है। तो सहज प्रतिरक्षा जो है, इस प्रकार की प्रतिरक्षा सभी प्रकार के संक्रमणों के लिए समान होती है। सभी प्रकार कोई भी संक्रमण हो उन सभी के संक्रमणों के लिए एक समान प्रकार की प्रतिरक्षा होती है, जिसे हम बोलते हैं सहज प्रतिरक्षा। क्या बोलते हैं? सहज प्रतिरक्षा बोलते हैं। अब इस सहज प्रतिरक्षा इसे बोलेंगे चूँकि यह पढ़ते हैं, इस प्रकार की प्रतिरक्षा सभी प्रकार के संक्रमण समान होती है, है ना। अब अतः अविशिष्ट सुरक्षा कहलाती है। ये कोई विशिष्ट सुरक्षा नहीं होती है, ये है अविशिष्ट सुरक्षा होती है। चूँकि यह जन्म से ही उपस्थित होती है, अतः इसे जन्मजात प्रतिरक्षा कहते हैं। सहज प्रतिरक्षा शरीर के बाह्य कारकों के प्रवेश के लिए अवरोध उत्पन्न कराती को प्रे मतलब जो बाह्य कारक जब शरीर में प्रवेश करती हैं कोई भी, तो पहला जो सामना जिसका भी होता है वो क्या होती है? सहज प्रतिरक्षा होती है। इसी से सामना होता है पहली बार उस बाह्य कारक का, इससे सामना करता है पहली बार वह बाह्य कारक, किससे? सहज प्रतिरक्षा से, इससे करता है।
ठीक है, इससे वो क्या करता है, सामना करता है पहली बार। अब आता है सहज प्रतिरक्षा के यह रोध या चार प्रकार के इसमें रोध कार्य करते हैं, वह रोध कौन-कौन से होते हैं वो हमें देखना है। अब इसमें अब चार प्रकार के रोध कार्य करते हैं। अब वे रोध कौन-कौन से हैं, मज़ा नहीं आ रहा यार, बोरिंग चैप्टर है। <laughs> नहीं, इंजॉइंग चैप्टर है ये, इंजॉइंग, समझिए, समझने की कोशिश कीजिए, आ जाएगा समझ में, कोई बड़ी बात नहीं इसमें। अब आता है सहज प्रतिरक्षाओं के यह रोध चार प्रकार के होते हैं। अब इसमें जो रोध आते हैं ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इससे क्वेश्चन बनता है, नीट में भी बन चुका है और क्लास इलेवेंथ ट्वेल्थ में भी इससे, ट्वेल्थ में क्यों, इलेवेंथ क्यों बनेगा, ट्वेल्थ में इससे क्वेश्चन बन चुका है। चलो ठीक है, चलिए तो आज हम शुरुआत में हम नहीं बताए थे, लेकिन ये बहुत इम्पोर्टेंट चैप्टर है, आप इसको लिए ज़रूर ज़रूर से ज़रूर कीजिए। आज हम इंजॉइंग तरीके से इसे पढ़ने की कोशिश करेंगे। तो सबसे पहला इसमें जो है वो है भौतिक अवरोध कौन-कौन से होते हैं, फिजिकल बैरियर कौन-कौन से होते हैं, वो सबसे पहले हम समझेंगे। अब हम समझेंगे इसमें क्या फिजिकल बैरियर कौन-कौन से हैं भाई, ठीक है। सुबह सात बजे से यहाँ पर आना आपका मुश्किल होता है, आता है, ठीक है। ये लाइव क्लासें सुबह सात बजे से ही रहेंगी वैसे तो, आप आ सकती हैं इस पर, क्या करें, आपको आना होगा, मजबूरी है आप लोगों की। चलो ठीक है, अब इसमें आ जाता है भौतिक अवरोध। बीच बीच में हो रहा है, इसे काट देना आप, इसकी कटिंग करके वहाँ लगा देना, कोई बात रिकॉर्डिंग में इसको काट देना, ठीक है। अब आता है सहज प्रतिरक्षा के यह रोग चार प्रकार के होती हैं। कौन कौन प्रकार के होती हैं? भौतिक भौतिक अवरोध होता है पहले नंबर, कौन सा होता है? भौतिक अवरोध, यानी फिजिकल बैरियर जैसे बोलेंगे। फिजिकल बैरियर यह शरीर के बाह्य भौतिक अवरोध हैं, यह शरीर के बाह्य भौतिक अवरोध होती हैं जो रोगजनक को शरीर में जो है के प्रति उसको प्रवेश करने से रोकते हैं, ये भौतिक अवरोध होती है। निम्न प्रकार की होती हैं। इसमें जो पहला आएगा वो क्या होगा? त्वचा, स्किन। हमारी त्वचा, स्किन जो होती है, स्किन, यह कार्य करती है भौतिक अवरोध का। किसका कार्य करती है? यह कार्य करती है भौतिक अवरोध का। आप किस तरह से यह भौतिक अवरोध का कार्य करती है वो देखिए आप। त्वचा शरीर का बाह्य सुरक्षात्मक आवरण होता है। त्वचा जो होती है वह शरीर का बाह्य सुरक्षात्मक आवरण होता है। अगर त्वचा अगर त्वचा, जो त्वचा है, अगर त्वचा चोटिल या क्षतिग्रस्त या कटी फटी है तो वहाँ रोग शरीर में प्रवेश, तो रोग शरीर में प्रवेश नहीं कर पाती। क्या कह रहा है भाई ये? इसका आएगा अगर त्वचा जो चोटिल है, वहाँ पर चोट है, कटी फटी है, तो वहाँ से रोग शरीर में प्रवेश कर जाते हैं। वास्तव में वास्तव में जो त्वचा की बाह्यतम सतह यानी कि जो केराटिनीकृत सतह होती है वो कोशिकाओं की बनी होती है, जो जल व रोगजनों के लिए आवेद होती है। जो हमारी बाह्य त्वचा होती है, ये ये जो स्किन होती है, इसमें क्या होते हैं, केराटिनीकृत कोशिकाएँ होती हैं इसमें, उनसे ये त्वचा जो होती है हमारी स्किन, ये बनी होती है। अब ये स्किन यदि किसी कारण से कट जाती है, क्षतिग्रस्त हो जाती है, तब वहाँ से रोग जो जनक होते हैं वो शरीर में प्रवेश कर जाते हैं। कटी पटी स्थान कहीं से भी शरीर में वह रोगजनक क्या होते हैं, प्रवेश कर जाते हैं, प्रवेश कर जाते हैं, प्रवेश कर जाते हैं और फिर ये रोगों को जन्म देते हैं। जैसे टिटनेस के रोगाणु हैं, ये कर जाते हैं। अब आ जाते हैं हम श्लेष्मिक कला या फिर म्यूकस मेम्ब्रेन। श्लेष्मिक कला यानी कि एक लसलसा सा पदार्थ होता है, गाढ़ा द्रव होता है, वह होता है श्लेष्मिक कला या म्यूकस मेम्ब्रेन। म्यूकस, हाँ भाई, म्यूकस मेम्ब्रेन, इसका जो कार्य होता है वह भी होता है किसका, इसका जो कार्य होता है वह भी होता है रोगों से लड़ने का। ठीक है। जठरांत्र तंत्र अर्थात मुँहे मुँह में लार आती है, वह भी रोगाणुओं को नष्ट करती है। तक की पूरी आहार नाल, श्वसन तंत्र व जनन मूत्र तंत्र, जो जनन मूत्र तंत्र होता है, जनन मूत्र तंत्र में भी जो श्लेष्मिक मेम्ब्रेन होती हैं, जो म्यूकस मेम्ब्रेन होती हैं, जो म्यूकस का स्राव करती हैं, वो सब इसीलिए करती हैं कि रोगाणुओं का शरीर में प्रवेश ना हो सके और शरीर क्षतिग्रस्त ना हो सके। ठीक है, अनेक रोगजनकों के लिए रोध का कार्य करती हैं। इसका अर्थ यह है कि शरीर में आहार नाल या श्वसन तंत्र के अंत में जो रोगजनक भी कार्यकीय रूप से शरीर के अंदर नहीं माना जा सकता, इसलिए श्लेष्मिक जो कला होती है भौतिक अवरोध माना जाता है। अब श्लेष्मिक कला यानी जो रोगजनक को जकड़ कर एक जगह स्थित कर देती है, वह सूक्ष्म श्लेष्मा सांस शरीर में बाहर, जो श्लेष्मा होता है वो रोगजनक को शरीर से बाहर निकाल देता है बहकर। और सर्दी होने पर जो नासिका मार्ग से म्यूकस का स्राव होता है, वह भी विषाणुओं को बाहर निकालने के लिए ही स्रावित होता है। इसको आप समझ के रख लीजिए। अब देखिए कितने सांप हैं हम, ये बहुत ज़रूरी चीज़ थी इसलिए हमने इसे यहाँ पर लगाया। कैसे देखेंगे, देखो हमारी त्वचा, सिर, लार, नाक के श्लेष्मा व मल में हर समय हजारों जीवाणु होते हैं। हजारों जीवाणु होती हैं, क्योंकि जो हमारी त्वचा ये भी भौतिक अवरोध होता है, सिर ये भी भौतिक अवरोध होता है, नाक की श्लेष्मा जो नाक से श्लेष्मा निकलता है, जो म्यूकस निकलता है वह भी क्या होता है, रोगाणु युक्त होता है, क्योंकि उसी को बाहर निकालने के लिए वह स्रावित होता है। मल में हर समय जो हजारों जीवाणु जीवित होते हैं, साबुन से एक बार एक दो बार हाथ धोने से इनका छुटकारा नहीं मिलता। इसकी अनुमानित संख्या कितनी होगी वो देखिए आप, जो त्वचा है उसमें कितने होंगे, उसमें दस हज़ार प्रति सेंटीमीटर में, यानी त्वचा हमारी एक सेंटीमीटर है, एक सेंटीमीटर है तो उसमें दस हज़ार जो हैं वो क्या होंगे, रोगाणु होंगे। और लार में दस लाख प्रति ग्राम, यानी एक ग्राम लार में दस लाख जीवाणु होते हैं। यहाँ पर चित्र दिया गया है, आप इसको देख सकते हैं, इस तरह से जीवाणु होते हैं। अब नाक का म्यूकस, इसमें दस लाख प्रति ग्राम, एक ग्राम में दस लाख जीवाणु होते हैं, विषाणु होते हैं। मल दस करोड़ प्रति, मल में दस करोड़ होते हैं एक ग्राम में। सिर में एक लाख प्रति सेंटीमीटर, एक सेंटीमीटर जो जगह होती है उसमें एक लाख होते हैं। इन आंकड़ों से प्रतिरक्षी तंत्र की उपयोगिता का पता लग रहा है कि कितना आवश्यक है हमारे लिए प्रतिरक्षी तंत्र। आप इस चित्र को देख लीजिए, इसको देखिए आप, इसमें बताया गया है कि कहाँ पर कितने रोगाणु कैसे हमारे हाथों में लगे हुए हैं।
अब हमको देखना है कार्यकीय रोध। ये तो थे हमारे भौतिक रोध जो भौतिक तरीके से हमारी रक्षा कर रहे थे। अब हमें देखना है कार्यकीय रोध कौन कौन से हैं। तो कार्यकीय रोध में हम देखेंगे कि कार्यकीय रोध शरीर के कार्यकीय अवरोध निम्नलिखित होते हैं। मुख में, मुँह में उपस्थित लार में लाइसोजाइम, मुँह में एक एंजाइम होता है जिसे हम लाइसोजाइम कहते हैं। ये एंजाइम जो होता है ये होता है जो मुख में लार होती है ना, वो लाइसोजाइम एंजाइम के कारण ये कार्यकीय मुख की लार कार्यकीय रोध भी होती है। लाइसोजाइम एंजाइम होता है जो रोगाणुओं को मारने में सहायक होता है। अमाशय अम्ल जो एसिटिक अम्ल होता है, एच सी एल होता है अमाशय में, वह भी रोगाणु को मतलब भोजन को सड़ने गलने से बचाता है, मतलब वह भी जो है रोगाणुओं को मारने में सक्षम होता है ना। अब आता है लार में समाप्त हुए कुछ जीवाणु खाने पानी के साथ पहुंच जाती हैं। यहाँ केवल श्लेष्मा में ही नहीं फंसते अपितु अमाशय में हाइड्रोक्लोरिक अम्ल में बन जाती हैं। ठीक है, ये सब आप देख लीजिए। अब आता है आंसू, जो हमारी आंखों से निकलता है, निकलने वाला द्रव जिसे हम आंसू बोलते हैं, उसमें भी एंजाइम होते हैं। आँख में पहुँचे पहुँचे मतलब जब हम एक सड़क पर तेज़ बाइक दौड़ाते हुए जाते हैं या फिर चलाते हैं, तब हमारी आँखों से आंसू अचानक ही निकलने लगते हैं। उसका कारण यही है, जैसे ही हमारे आँखों में वो रोगाणु विषाणु जो भी चीज़ें होती हैं, कोई अनावश्यक पदार्थ, कोई अनावश्यक अवांछनीय पदार्थ समझ सकते हैं आप, जैसे ही शरीर की जो आँख होती हैं, आँखों में प्रवेश करता है, आँखों में प्रवेश करता है तो उस समय आँखों से उनको निकालने के लिए जो हमारी प्रतिरक्षा होती है उनको निकालने के लिए वो वो क्या होता है, कार्य अवरोध, यही कार्य अवरोध होता है। वो आँखों से उनको निकालने के लिए आंसू को बाहर निकालता है, जिससे कि वो जो रोगाणु विषाणु है वो बाहर निकल जाए। ठीक है, ये इसलिए आंसू आता है। अब आता है आँख में पहुँचे पहुँचे जीवाणु आँख के आंसुओं में उपस्थित एक एंजाइम द्वारा समाप्त कर दिया जाते हैं, जैसे लाइसोजाइम हमारे पसीने में भी पाया जाता है, पसीना भी इसी के लिए निकलता है। ठीक है, त्वचा पर उपस्थित रोगजनक जीवाणु लाइसोजाइम में सूक्ष्म, ठीक है, ये आप पढ़ कर रख लीजिए। जैसे हमने जो इंपॉर्टेंट था वो सब समझा दिया है। कोशिका रोध, अब कोशिकीय रोध में क्या होता है, जो कोशिकीय रोध में हमारी कुछ भक्षण कोशिकाएं होती हैं, वह भी इसका भक्षी भक्षण कर लेती हैं। तो शरीर में किसी तरह का रोगजनक जब भक्षी कोशिकाओं द्वारा भक्षण कर लिए जाते हैं, ये उसे नष्ट कर दिया जाता है। ठीक है, तो ये प्रतिरक्षा होती हैं। ठीक है, तो इस तरह से इन सभी प्रतिरक्षाओं का कार्य होता है हमारे शरीर में। ये प्रतिरक्षाएं बहुत ज़्यादा आवश्यक होती हैं। अगर ये प्रतिरक्षाएं ना हों शरीर में, इस ये सब प्रतिरक्षाएं अगर ना हों तो जो शरीर है, जो शरीर है वह रोगग्रस्त हो जाएगा और उन रोगों से आपकी मृत्यु भी संभव है। ये आप समझ कर रखिए। तो शरीर में प्रतिरक्षा तंत्र बहुत ही महत्वपूर्ण होता है, बहुत ही ज़्यादा ये वैल्यू रखता है शरीर के लिए। तो आज का हमारा ये लेक्चर यहीं तक का था। अगर अभी तक आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकॉन को प्रेस कर दें और घंटी को दबाना ना भूलें, जिससे हमारा जो प्रत्येक अपडेट होगा वो उसकी जानकारी आप तक पहुंचती रहे। तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को शेयर करें और फॉरवर्ड करें। ठीक है, अगर कोई भी जानकारी हो इससे संबंधित तो आप हमें कमेंट्स में लिख सकते हैं। तो आज का ये लेक्चर हम यहीं पर करते हैं क्लियर। थैंक यू, धन्यवाद, धन्यवाद।